तो आप लोग देख रहे हैं कि हम लोग काफी सारी चीज़ें जो हैं वो लर्न कर रहे हैं देख रहे हैं कि हम लोग किस तरह से डिफरेंट चीज़ें जो हैं वो ग्राफिक डिजाइन के अंदर बना सकते हैं और इसके लिए हम लोग डिफरेंट सौफरेंस का इस्तमाल भी कर रहे हैं अच्छा अब यहां पे मैं आप लोगों को इस लेसन में थोड़ा सा वापिस पीछे की तरफ लेके जाना चाहता हूँ और आप लोगों को याद होगा कि इलिस्ट्रेटर के अंदर हम लोगों ने एक फीचर जो है उसको काफी डिटेल में डिस्कस किया था Image Trace के नाम से हमने देखा था कि Image Trace एक वह इलिस्ट्रेटर में एक बहुत फायदा मुद फीचर है जिस्की मज़से हम लोग बड़ी असानी के साथ किसी भी Image को, किसी भी Illustration को, किसी भी Icon को हम क्या कर सकते हैं कि हम उसको Vectorize कर सकते हैं इसके अलावा हम लोग ने image trace की मदद से images को vector textures के अंदर convert करना भी यह भी सीखा था अच्छा इस lesson में मैं आप लोगों को थोड़ा सा उसका overview देना चाहता हूं और इसके अलावा कुछ options by default मौझूद होती हैं image trace के अंदर जो के हमने पहले नहीं देखी थी वो अब हम इस lesson के अंदर देखेंगे और यह कुछ ऐसी quick options हैं जिनकी मदद से हम लोग बहुत quickly by default options को use करते हुए किसी भी illustration को या किसी भी चीज़ को वेक्टराइज कर सकते हैं यह एक illustration आप देख सकते हैं इस illustration को हम लोग illustrator में लेके जाते हैं और इसको हम वेक्टराइज करते हैं इसके लावा यह एक आप लोग देख सकते हैं और visual है ये कुछ visuals मैंने आप लोगों के लिए निकाल के रखे में तो चलेंज चलते हैं और image trace के मदद से सीखते हैं कि हम लोग by default options को यूज करके किस तरह बहुत असानी के साथ images को और different चीजों को, artworks को vectorize कर सकते हैं अपने लिए ताके हम उनको असानी से design में use कर सकें अच्छा जी यहां पर illustrator की एक file जो है वो open कर रखी है print में से और यहां पर मैंने यह कुछ visuals जो हैं यह निकाल के रखे में जैसे कि यह एक तो visuals मैंने भी आपको दिखाए भी तो इनको मैं drag and drop करता हूँ जी illustrator के अंदर जिसना से यह एक मेरे पास बहुत खुबसूरा सा जो है वो illustration वाला image है यह एक landscape है बहुत खुबसूरत और यह इस वक्त मेरे पास available है किसमे image के form के अंदर तो इसको मैं सबसे पहले आप लोगों को याद होगा हम image को लाके यहां पे उसको embed करते होते हैं ताकि वो link up हो जाए अब हम जो है वो यहां पर मैंने image trace की option पहले से खोल रखी है जो के हम जनाबी अली window में जाके वो ले ले लेते हैं यहां पे भी हमारे पास image trace पड़ा होता है और इस पे अगर हम थोड़ा से जो साथ एक arrow बनाऊ है इसके उपर अगर क्लिक करें तो यहां पर यह कुछ options हैं जो के actually इस lesson में मैं आप लोगों को थोड़ा सा इन options के बारे में भी introduction देना चाहता हूं क्योंकि यह हमने पहले जो है वो नहीं देखी थी और हमने जो है वो इसको मजीद दूसरे एंगल से में trace की options को जो हमने डिसकस किया था तो यह जो by default options है यह भी कभी-कभी हमारे काम आ जाती है जब हम कास तोर पे quickly किसी भी हमारे पास time कम है हमने को layout finalize करनी है और क्या है जी कि हमारे पास इतना time नहीं है कि हम उसको बैट के pen tool से draw करें किसी भी चीज़ को या properly उसको illustrate करें तो उस सुरत में यह जो हमारे पास by default छोटी सी options पढ़ी है यहाँ पे इनको इस्तमाल करते हुए बहुत quickly हम अपने visuals को vectorize करके vector form में उनको अपने designs के अंदर अपने layout में use कर सकते हैं तो चलें जी इनको हम जरा थोड़ा सा overview करते हैं अब यही options यहाँ पे हमारे पास जब हम image trace के यह पूरा panel open करते हैं जिसमें यह advanced options हैं और यह कुछ उपर हमारे पास options मौजूद है तो इसमें यहाँ पे presets में पढ़ी नहीं है यह options अच्छा जी सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास है high fidelity photo इसको मैं apply करके देखता हूँ जैसे ही मैं visual को click करूँगा और यहाँ पे high fidelity को मैं apply करके देखूँगा तो यहाँ पे यह मुझे अच्छा जी इसको मैं undo करता हूँ और इसके नीचे एक और हमारे पास option है low fidelity अब यह दोनों में difference किया है वो मैं जर आपको थोड़ा सा बताता है चलूँ जो high fidelity photo मैंने भी आपको apply करके दिखाया था उसमें आप लोगों ने देखा काफी ज्यादा details आ रहे थे और चोटे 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 patches थे यह जो low fidelity photo की option है यह भी काम वही करती है जो high fidelity की option कर रही होती है लेकिन फर्क सिर्फ यह होता है कि यह हमें बड़े patches के अंदर और अगर मैं इस image को expand करने के बाद अगर इस image को मैं Ctrl Shift G की मतलब से ungroup करके आपको दिखाऊंगा तो यहां पर आपको पता चल जाएगा कि यहां पर यह जो हैं यह सारे different portions बन चुके हैं different जो है वो paths बन चुके हैं तो यह बड़े paths में हमें produce करके देता है हमारा जो जो भी हमार विजुल होता है अगर इसको मैं expand कर दूँ तो यह देखें यह हमारे पास्ट में यह clear हो गए अब इसको अगर मैं ungroup करूं Ctrl Shift G की मतलब से और यहां पर आके यह देखें मैं अलएदा अलएदा करना शुरू करूं तो यह देखें यह patches बन चुके हैं हमारा विजुल जो है वो patches की सूरत में यहां पर आ चुका हुआ है और आप देख सकते हैं कि यह patches यहां पर available हैं तो यह हमारा जो option है low fidelity की वो मैंने भी आप लोगों को apply करके दिखाई अच्छा ज इसी तरह से यहां पर प्री सेट्स में हमारे पास कुछ colors की options हैं वो यहां पर हमारे पास available हैं जैसे कि three color six color इसके लिए मैं क्या करता हूँ कि मैं यहां से एक और visual जो है यह मैंने एक यहां पर रखावा जनाबिया ली एक और cartoonic image मैंने रखावाई यह cartoon बनावाई और मेरे तो यह आप देखेंगे कि यह जो मेरा visual था वो ना सर वेक्टराइज हो गया बलके वो three colors के अंदर चला गया है कम colors के अंदर उसको जो है वो monotone के अंदर उसको जो है वो वेक्टराइज कर दिया इसी तरह से अगर मैं इसके उपर six color की option अप्लाई करूं तो आप देख सकते हैं कि अब आपको comparatively three color के निस्बत ज्यादा color range जो है वो मिल रही है यहाँ पर इसी तरह से हमारे पास यहाँ पर 16 colors की option मौजूद है यह जब हम apply करते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे पास उससे भी ज्यादा six color से भी ज्यादा जो color range है वो हमारे पास यहाँ पर आ गई है अगर इसको मैं expand करूं तो यह देखें यह हमारे parts बन चुके हैं और अगर मैं इस इस तरह से vector parts के अंदर divide हो चुका है जो के पहले हमारा क्या थी हमारे पास एक jpag थी तो यह कुछ options हैं यह मैंने आपको बताई अच्छा अब एक और मैं यहाँ पर यह मेरे पास एक घड़ी का चोटा सा यह पड़ावाजी visual इसको मैं बैट करके थोड़ा सा इसको अपने अपने canvas के अंदर लेके आरों artboard में अच्छा अब यह आप देख सकते हैं यह flat image है ठीक है है यह भी हमारे पास image ठीक है जी यह png form में हमारे पास available है यह जनाब यली अब इसके उपर मैं यहां से आके apply करता हूं black and white logo की option एक यहां पे available है यह देखें black and white logo के बाद मैं अग यह देखें यह पहले हमारे पास available था कुछ इस तरह से आप blur नेस जो है वो इसके अंदर देख सकते हैं अगर मैं इसके उपर black and white logo apply करूं तो यह देखें बड़ा clear है बड़ा easily visible है कि यह हमारे पास जो है वो वेक्टराइज हो चुका है ठीक है जी अब again अगर हम इसको expand कर दें और उसके बाद control shift G कर दें तो हम देख सकते हैं कि यह हमारे पास different portions के अंदर जो है यह हमारे पास जो है वो हमारा जो एक पूरा हमारी यह पीन जी थी यह हमारे पास different portions की चेकल जो है यह अख्तियार कर चुकी है यह अब तीन portions में यह divide हो गई है तो इस तरह से हम black and white logo की मदद से जो चीज हमारे पास black and white के अंदर है उसको हम इस वाली option के मदद से जो है वो चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं अच्छा जी यहां पर हमारे पास एक यह guitar का image पढ़ा हूआ है इसको भी मैं ज़रा यहां पर लेके आता हूँ और इसको मैं embed करता हूँ इंबेट करने के बाद मैं zoom in कर लेता हूँ अब यहां पर यहां पर यह मैंने आपको कुछ options दिखाएं थी यह नहीं में से मैं इसके उपर for example low fidelity photo जो है यह मैं apply करके देखता हूँ यह देखें यह बड़ा खुबसूरत सा मेरे पास vectorized image आ गया है अच्छा यहां पर एक और tracing result with outlines अब यह जो है यह outlines भी दिखा रहा है tracing के सासथ की जो path बने हैं जो image trace की feature ने path create की है इस image में से वह path भी आपको नजर आने शुरू हो गया है उसकी outline आपको नजर आनी शुरू हो गया है अगर आप खाली उन path की outline देखना चाहें तो इस तरह से आपको वह यहां पर ती source image यानी source image वह image है जिससे हमने image trace की मतलब से उसको trace किया या vectorize किया तो वह भी हमें देखने को मिल जाएगा और इस तरह से सबसे नीचे option है जी source image की तो यह हमारे पास different options मौजूद हैं जिनकी मतलब से हम देख सकते हैं इसके बाद हमारे पास नीचे यह कुछ advanced options भी हैं जि reduce कर सकते हैं तो यह देखें अगर आप ज्यादा noise इसमें add कर देंगे तो यह कुछ इस तरह का noisy सा vector जब वह आपको मिलेगा जबकि अगर मैं noise को reduce करता हूं कम रखता हूं तो यह देखें हमारी जो detail है हमारे vector की वह अपनी जगा पे काईम है इसको हम अगर expand करें और ctrl shift g कर आपके जब करेंगे जब आपको बहुत क्विकली कोई चीज वेक्टराइस करके अपनी किसी भी डिजाइन या layout के अंदर इस्तमाल करनी होगी जी तो हम लोग उने image trace को मजीद explore कर लिया और हमने देखा कि किसना quickly हम लोग trace कर सकते हैं वेक्टराइस कर सकते हैं किसी भी image को चाहे वो jpeg form में हो या png form में हो और उसको हम इस्तमाल के काबिल बना सकते हैं अपने visual में ताके हमारे visual में use होने के बाद वो हमारे जो layout है हमारी या हमारा जो design है उसकी जो face value है उसको कम ना करें बलके उसका एक मुनासिब हिस्सा जाए वो बन जाए तो यह हम लोग ने अब next lesson में हम लोग इंशाला ताला कोई और नई चीज जो है वो create करनी सीखेंगे और उसके हवाले से हम discussion करेंगे graphic design को लेके